तो गाइस क्रिश्ट 4 को लेकर बहुत ज़्यादा रूमर्स भी उठ रहे हैं और कुछ-कुछ फैक्ट भी उठ रहे हैं तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा क्या रूमर्स है और क्या फैक्ट है तो वीडियो को लास्ट ज़रूर देखना वैल हेलो दोस्तों वेलकम यूटूब चैनल मुवीवला दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आगे ऐसे ही क्रिश्ट 4 के लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानने के लिए तो आपको मैंने पहले के वीडियो में बताया था कि क्रिश्ट 4 के स्क्रिप्ट पे काम चल र अरे पांडू आपको भी गाइस पांडू जैसे सवाल आ रहा होगा कि दस साल से स्क्रिप्ट पे काम चल रहा है तो आपको और पांडू को बता दू कि स्क्रिप्ट पे काम कोवीड के बाद से शुरू हुआ है उससे पहले दोस्तों राकेश ओसन का तब्या ठीक नहीं था और बहुत सारा स्क्रिप्ट लिखाता है उसके बाद को एक फाइनल होता है इसलिए टाइम ज्यादा लग रहा है तो अभी का अपडेट यही है कि स्क्रिप्ट अल्मोस्ट कंप्लीट है बस क्लाइमेक्स का सीन लिखना पाकी है और आपको मैं बता दू टाइम्स ओफ इसको लेकर राकेश वसन ने कहा है यह एक्दम गलत है आप सब इस्क्रिन पर पढ़ सकते हो अब बात करते हैं दोस्तों क्या क्या रूमर्स है फिल्म क्रिप्ट फॉर को लेकर तो आपको मैं बता दू अभी बहुत जादा रूमर्स चल रहा है तो पहला रूमर्स यह है कि फिल्म क्रिश फोर में जादू वापस आएगा ये दोस्तो अभी पूरा-पूरा रूमर्स है सेकंड रूमर्स है कि रित्तिक रोशन फिल्म में हीरो भी होंगे और विलन भी होंगे ये भी एक दोस्तो रूमर्स ही है आगे चलके ये सब सच हो सकता है लेकिन फिलाल के लिए अभी इसको लेकर कोई भी अपडेट नहीं आया है जिसके चलता है ऐसा लग रहा है कि ये एक रूमर्स है तो अभी दोस्तो दो ही चीज रियल है क्रिश फोर को लेकर और वो है दोस्तो इसक्रिप्ट का काम अल्मोस्ट खटम हो चुका है बस क्लाइमिक सीन बागी है और दूसरा फिल्म को डेरेक्ट करेंगे राकेश रोसन कोई हॉलिवोर्ट से डेरेक्टर नहीं आएगा तो मैंने आपको क्रिश फोर को लेकर सारा बात बता दिया फिलाल आगे कुछ भी और अपडेट आता है तो मैं आपको जरूर पताऊंगा उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों आप सब कितने एक्साइटेड हो क्रिश 4 को देखने के लिए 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 पताना कॉमेंट बॉक्स में वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को लाइक करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई